पर आज से पहले हम लोग कभी नहीं रुखे हैं और यह जो डाबा पढ़ता है यह पढ़ता है जो जब देरा दूशे आएंगे तो यह एक तोल पढ़ता है 45 उपे का तो इसके बाद यह डाबा है और मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि उससे पहले हम रुखे इसलिए नहीं क्योंकि मुझे अपनगर में क्योंकि जो सर है उनको मैं पहले भी कई बार लाच आँ तो उनके जो पैर में चोट लगी हुई है तो मुझे लगा कि वह उत्रेंगे नहीं और मैं सुबह अपना खाभी कही चलाता तो इसकी वज़े से में रुखा नहीं गई अब देखते है कैसा क्या है वैसे काफी बढ़िया लग रहा है अब सर से बात दो भी सर से पूचके में बताऊंगा आप लोगों को कि सर को यहां का कैसा लगा ठीक है जली अभी सर आ रहे हैं क्योंकि जो सर है मनलब उनके साथ एक उनका लड़का कहलो या जो भी मुझे आइडिया नहीं ह तो वो अंदर से पैक करा के खाना लेके आएंगे क्योंकि जो सर है उनके पैर में पैर का साथ ऑप्रेशन हुआ है इसलिए वो उतर नहीं सकते गाड़ी से तो उनसे बात करके फिर हम लोग आपको बताते हैं हेलो गुड मॉर्निंग आइज बेलकम बेक टू माई न्यू विलोग और आज हो चुकी है 28 अगस्ट टाइम हो चुका है आठ बज के 40 मिनट हम खड़े हुए अभी गाजियाबाद खोड़ा कालोनी जैसे कि आप लोगों को पता है सामको मैं आ गया था अपने रूम पे और पिकप के लिए और आज हम जो जल्दी इसलिए निकल लें कि आज हो सकता है अभी मैं जाने वाला हूँ अपनी दीदी के रूम पे जो की आपने कुछ टाइम पहले देखा होगा वीडियो में क्योंकि आज जो हमारा पिक आप है तो वहीं से है दीदी के रूम के लगर के प कि वैसे तो सरक जिनको पिकप करना है वो उनको मैं पहले भी ले जा चुका हूं तो सर मलब ऐसा कुछ पता नहीं रहता है अभी सोबैसे कैसा क्या रहेगा जो भी अपडेट होगा आप लोगों को अपडेट देंगे तो चलिए सुकलते हैं आज का विलोग अपना खोड़ की तरह पहुक करते हैं फटावट से पीक अप कि आप इस आइज यू पार देंड़ श्काइज लूट ऑन जस्लेट अस्केप एंड़ आव इस ना तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं गिरेटर नोडा नोडा एक्स्टेंशन जहां से हमारा पिक अप होना है वो लोकेशन भी बिल्कुल मेरे राइट साइड में है और अभी हमारे पास जो टाइम है करीब 40-45 मिनट का टाइम है तो तो यहां 40-45 मेरे टाइम बेस्ट करने से बढ़े है मैं जा रहा हूं अभी दीदी के रूम पर तो आज संडे है सभी लोग गर पर ही होंगे तो अपना थोड़ी देर वहां पर टाइम बिताएंगे उसके बाद फिर पिक अप कर लेंगे क्योंकि विल्कुल उनकी के लिए अपना लेके चलेंगे क्योंकि सुबह सुबह मैंने भी कुछ रूम पर नहीं खाया था कुछ भी पर नहीं किया और मुझे लग नहीं रहा कि यहां पर कुछ मिलेगा अभी क्योंकि टाइम हम लोग जल्दी आ गए ना इसकी वजह से देखते हैं तो फिर दीदी के पर एक बात है दोस्तों जैसे नोईडा में अगर रहते हैं गाजियाबाद नोईडा दिल्ली उसकी अपेच्छा ग्रेटर नोईडा जो है थोड़ा बढ़िया लगता है क्योंकि काफी खुली-खुली सी जगह रहती है चलिए यहां पर गर्मा गर्म जलेवी सीक रही है औ और हम मेरी इच्छा थी जलेवी की और जलेवी हम मिल गई लेते हैं यहां से जलेवी पैक कर आते हैं से लाइड इंसाइड इंसाइड यू राइड दे स्काइड होल्ड जस्ट लेट इस एसकेप और भाइवी तनाइड जलेवी हमने ले ली हैं और अपना वही गरीवों की रैड बूल जो रास्ते में हमारे काम आएगी अभी जस्ट पिक अप जब करेंगे वैस्ट अल्मोस्ट हमारा टाइम यहीं हो गया दो चॉक्लेट ली हैं अब अबस हम निकलते हैं अब दीदी के रूम पे अब ज्यादा टाइम तो नहीं रुख पाएंगे क्योंकि टाइम इतना बचा अबी नहीं है दस बज़े पिक अप था नौ बज़ के पचास मिनट में यहीं होगे आदा गंटा हो गया यहीं पर खड़े-खड़े पहुंचते हैं अभी देदी के रूम पे फाइनली अभी हम पहुंच चुके हैं जी जाइजी के रूम पे और यह सुसाइटी के नीचे यहां पर गाड़ी खड़ी कलते हैं और अभी देखते हैं जैसे जलेवी लिए तो जलेवी का मज़ा बिना दई के तो वेकार ही है देखते हैं अगर मिलता है तो नहीं तो फिर ऐसे ही करेंगे वहां र्याद नहीं रहा ले लेते है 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 यह अगर में अंदेरा क्या बात है यह अब हम तो उम्मीद कर रहे तो सो के उठें भी नहीं होंगे हाई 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 संडे वाले दिन ऐसे काम भी करना पड़ता है लाइट नहीं आ रही तुमारे इसे खोलते हैं अरे यह सही है मारी मल जी है दो मिनेट में आता है विल बड़ो जा रहा है कि सब्सक्राइब हो है कैसो लग रहा है कि सब्सक्राइब देख रहे हैं तो गाइस फाइनली हम निकल आए हैं दीदियो जी आजी के घर से और आज आप समझे जलेवी की सिर्फ जलेवी की वज़े से आदा घंटा में डिले हो गया जो मेरा पिक अप था वो दस वजे का था अगर मैं महां नहीं रुकता क्योंकि आदा घंटा मेरा वहां खराब हो गया ठीक है सर का फोन भी आ गया लेकिन मैं उनको बोल दिया है ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और क्योंकि वह काफी पुराने क्लाइन है तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है तो गाइस आलमोस्ट हम पहुंच गए हैं सरकी सुसाइटी में जिस सुसाइटी से पिक अप होना है आज का सीन कुछ ऐसा ही रहा मॉर्णिंग में तो गाइस आज के टाइम पर नोईडा में आप समझ लो आदे जारा सुसाइटी जो है न वह ऐसी है कि गेट पर हम लोग जो भी एडर्स बताते हैं उनका एक अपना कुछ एफ्लिकेसिन टाइक का बना होता है पता नहीं उसमें वह मैसेज डालेंगे और जब तक कस्टमर क की तरफ से यह बैरिफाई नहीं होगा कि आठीक है यह गाड़ी आ रही है यह कैब आ रही है अगर बोल देंगे यह आने दो तो यह जाने देते हैं बरना उतनी देर तक आपको गेट पे ही खड़ा रहे न पड़ेगा और यह सिक्योर्टी के परपर से देखा जाए तो सब्सक्राइब करें देखा रहे हैं यहीं किस नाम से कैसे क्या है पहले सारा कुछ मैनुवल होता था आज की टाइम पर जब से डिजीटल इंडिया हो रहा है सारा कुछ ऑनलाइन होता जा रहा है तो काफी बढ़िया है और मॉलनिंग का बस यही शीन दा दोस्तों आप लो थकान हो गई थी तो इसकी वजह से सामकुत ज्यादा कुछ नहीं हो पाया तो चलिए अभी फिलाल सर को पिक अप करते हैं और रास्ते का अपडेट आपको देते हैं जैसा कुछ भी रहेगा और बस अभी देखते हैं सर कितनी दियर मैं आते हैं नीचे कॉल मैं कल देता हू तो गाइस टाइम हो चुका है एक बच के चालीश मेर्ट और आज हम लोग जो रुके हुए है यह डावा है बिल्कुल है अमनलब इस पे आज से पहले हम लोग कभी नहीं रुके है और यह जो डावा पड़ता है जो जब देरा दूशे आएंगे तो इसके बाद यह डावा पर दो आज है कि इए तो देखते हैं कैसा क्या है बैसे काफी बढ़िया लग रहा है अब सर से बातों है था सब्सक्राइब क्या है कैसा लगा तो अभी सर आ रहे हैं क्यूंकि जो सर है मौनकर साथ एक उनका लड़का कहलो या जो भी मुझे आइडिया नहीं है तो वो अंदर से पैक करा के खाना लेके आएंगे क्यूंकि जो सर है उनके पैर में पैर का साइड ऑपरेशन हुआ है इसलिए वो उतर नहीं सकते गाड़ी से तो उनसे बात करके फिर हम लोग आपको बताते हैं बैज तो फिलल हमने ड्रॉप कर दिया है और अभी हमें यह से निकलते हैं यहां पे ओरही है बारिस काफि जो कि हमें अभी नुइडा दिली में देखने को नहीं मिल यहू सbn अपया और यहां अभी बड़ी आवाली बारिश में लगी है आप लोग आपार में दिखा रहा ह ऑन्याथ और अच्ती अ का फिर ऑन के लिए पाउटे दोड़ ऑम का लाउयर के लिए भी का लाउयर अग्ती है लोड़ उसे दुट से लिए स्वाइब ऱ्याव टूल सबस्के रखसके लिए जिए आ फालब मत गरए़ खी पने दूल से लिए जए लाउगे लिए fan लाज्ज उड़तित यू दितए़ महारे, बस्थाज़तित गयां पर लंगें, लेखाँ़तित व्यूक्तित कुछ्छिश झाल किसंद़ च्रायल कि धित वाँना थाज़तित की महारे, बस्ते बाद बाल खाज़तित पर्दाबतित झाल, यूजड़तित अर। तो टाइम हो चुका चार बज़ के पंद्रे मिनिट और हम पहुंच चुके अपना सस्तधारा रोड सी एंजी मैंने भरा ली है और सर को मैंने ड्रॉप कर दिया था करीब आदे गंटे पहले मतलब आप समझ लो करीब साधे तीन वज़े के आसपास मैंने सर को ड्रॉप कर दिया और आज का सीन यह रहा कुछ जैसे सुबह का आप लोगों को पता है सुबह हमारा करीब आदे गंटे लेट पिक अप हुआ था क्योंकि वह जलेवी के चक्कर में आदे गंटे अब डिले हो गए ठीक है तो अबस अपना नास्ता पानी के चक्कर में डिले हुए मतलब ऐसा कोई लेट निकला घर निकला या दिकत नहीं लेट ऊज़ेस अपने मंजे में रही इस और लृठ एसक नहीं कोई गंटे ऐसे घंटे लट और सौरत मैं मैं गोह करीई जाना कि अन्यों तोसलों कुछ ऐसा बोले अब मुझे नहीं पता किस चीज का हुआ है बट उनके पैर में पट्टी बंदी थी वो चल फिर नहीं पा रहे हैं क्योंकि वहां भी जो उनको बैठाया गया था जो उनके फिलेट्स चे गाड़ी तक उनको लेकर आयते तो वैसी जो चेयर होती है ना वो पईये वाली तो उस के बाद फिर मैंने की चलो देराद उन पहुंचके खाना खा लेंगे तो जैसे ही हमने मुझफर नगर क्रॉस किया फिर सर बोलते हैं मैडम बोली कि बहिए कहीं डेड़ बजे कास पास गाड़ी लगा लेना किसी डाबे या रेस्टोरेंट पे तो मैंने उनको बोला मैंने म अब तो ऐसा कोई पड़ेगा नहीं अगर आप ऐसा पहले बता देते तो मैं क्योंकि पिछली वार जब हम आयते ना उनको लेकर तो पिछली वार ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुए थी मैं मलब नॉन स्टॉप गाड़ी लाया था कहीं मैंने गाड़ी नहीं रोकी सिर्प एक ज चलो जैसा भी है कोई दिक्कर नहीं जैसे आपकी इच्छा और देखते हैं रास्ते में अगर कोई ऐसा डावार रुक के मिलेगा तो वहां गाड़ी रोक देंगे फिर उसके बाद हमने एक जगे गाड़ी रोकी थी जो आपने देखा होगा मैंने वहां पे खड़ेओं के वीडियो भी बनाई थी आप देख लेना तो बो रेस्टोरेंट सिर्फ नाम का रेस्टोरेंट था डावा था जो भी ता मुझे आइडिया नहीं है और काफी बी आई पी उन्होंने बना रखा था बट सर को खाना खाना था तो वहां पर उस टाइम खाना आवेलवल नहीं कहते हैं कि अभी इस टाइम खाना नहीं मिलेगा आप और चीज़े खा सकते हो तो फिर वहां से हम लोग निकल गए फिर एक जो होते ना छोटे डावे जिन मलब जैसे ट्रक वगरा जो रुखते हैं उस टाइप के जो डावे होते वहां फिर हम लोग नहीं गाड़ी रोकी अपना खाना पीना कल लेंगे तो अभी हम दैरादून पहुच गए हैं और सी एन जी बराके भी हम फिर हो गए बाहर यह देखो बारिस हो रही है तो अभी थोड़ी बंद हो गई बारिस और अभी देखते हैं खाने पीने का अगर या तो मैं जोमेटो करूंगा और या फि इस जगह पर खाते हैं ठीक है तो देख्ते हैं जैसा अभी होगा जो भी होगा और कुछ है ना हि मिलेगी या नहीं मिलेगी lesser कब तक मिलेगी कैसा रहेगा जो कुछ भी रहेगा आप लोगों कब करेंगे और तो फिलाल आज का सीन अभी तक तो यही रहा है आगे का कैसा क्या रहता है आप लोगों को बताएंगे तो चलिए ठीक है देखते हैं अभी खाने पीने का जो भी होगा कलते हैं कि यह देखो रात में जो देरादून लगता है ना मलब लाइटों के बीच में कितना खूपसूरा लगता है और एक तो बारिस हो रहे हैं तो फी बज़े से काफी वैदर भी क्लीन है और अभी हम जा रहे हैं सर को पिक अप करने हमारे पास एक दूसरी बुकिंग आ चुकी है और उनको लेके जाना है मेरट तो अभी कोई आइडिया नहीं है अभी हम जा रहे हैं पिक अप करने फटाबट से कलते हैं पिक अप तो देखते हैं सर का कैसा क्या रहेगा इसाब किताब कैसा रिव्यू रेटिंग सरी इसाब किताब गलत बोल गया मैं कैसा क्या रहेगा ज जगे हम खड़ेते सस्तदारा रोड पे वहां पर काफी हो रही थी यहां पर मुझे लग रहा है कि बारिस होके बंद हो गई है अभी पता नहीं हो सकता है आगे और होने लगे नहीं करवे looking दरादुन में करीं थीन वजे ने डॉप किया था तो तब से भार अभी रही है और अभी कर सब्सक्राइब करते हैं देखते हैं कितना टाइम हमें और लगेगा क्योंकि अब तो दिल्ली जैसा ट्रैफिक देरादून में भी काफी होने लगा है जैसे आप देख सकते हो मेरे आगे अभी तो खेर ग्रीन लाइट हो गई और मेरे ख्याल से दो चार मिनट और लगने चाहिए क्योंकि जो हमारा पिक अप है तो उपर से भाई आ रहे हैं उन्होंने मुझे बोल दिया कि आपको गंटागर चौराई पर मतलब गंटागर चौक से सारनपुर वाले रोड पर मुझ को दिखाता हूँ घंटागर तो हम पहुंच चुके हैं और यह देखो क्लॉक टावर जो है कितना मलब तरंगे के कलर में कितना सुंदर लग रहा है काफी मज़ा आ रहा है सो गाइस टाइम हो चुका है बारे बज के 35 मिनट रात के और हम पहुंच चुके हैं मेरट आप लो अभी मैं खड़ा हुआ हूँ केंटेरिया के निरेस्ट में देखिए आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह जो है केंटेरिया है स्टार्ट और बस यहां से अभी हम जेस्ट निकल रहे हैं और सीन कुछ ऐसा रहा कि मैं खड़ा हुआ ता देहरा दून जैसा कि आप लोगों को कॉल आ गया था एक अचानक से तो फिर उनको मैं लेके निकलाया मेरट तो अभी मैंने सर को ड्रॉप कर दिया है मेरट मैं खड़ा हूँ तो बस आज का फिलाल का यही सीन रहा तो ऐसा ही सब कुछ है और कुछ नहीं मतलब वहां पर मैंने ऐसा कुछ खास अपडेट नहीं दे पाया क्योंकि कंडीशन कुछ ऐसी हो गई थी कि आप समझ लो एक तो थोड़ा व्याइपी टाइप के कस्टमर थे क्योंकि समझ सकते हो आप जब जो बंदा रेंज रोवर्षे आ ठीक है तो वह माहौल नहीं था और बच्चे थे लेडीज थी तो इसकी वज़े से वहा अब भी तो हम यहीं मेरड हैं, अब देखते हैं, आगे का कुछ क्या अप-डेट रहेगा अगर कोई डूटी आती है तो नहीं आती है तो और नहीं तो यहाँ से हम निकलते हैं, खाली तो गाइस आज का सीन यही इतना ही रहा बंट आज का अगर देखा जाए तो हमारा दिन काफी बढ़िया गया और आज का विलोग जो हमारा एंड होता है वो यही पे एंड होता है तो चलिए अगर इसी के साथ समापत होता है आज का विलोग हमारा यही और अगर आप लोग हम एक लाइक जरूर करके जाना अगर आपको कोई भी कैसा भी इसू आता तो प्लीज कमेंट जरूर करिए तो इसी एक साथ दोस्तों जैहिन बंदे मात्रम एंड गुड नाइट श्यूट बाइ टाटा झाय साथ लाएगर बंदे मात्रम एंड बंदे मात्रम प्लीज क Normally This World